नमस्कार मेरे भाइयों, मेरा नाम Bharat Sawnani है और महिंद्रा ने जो है Bolero Neo को जो है इंडिया में लॉन्च कर दिया है। तो इस वीडियो में हम कंपैरिजन करेंगे महिंद्रा Bolero Neo का मारुति सुजुकी Ertiga के साथ, क्योंकि इन दोनों गाड़ियों की प्राइस जो है सेम है और ये दोनों गाड़ियाँ जो है 7 सीटर है। तो हम इस वीडियो में देखेंगे कि कौन सी गाड़ी में जो है आपको जो है सबसे ज़्यादा फीचर्स मिल रहे हैं, सबसे ज़्यादा सेफ्टी फीचर्स मिल रहे हैं और कौन सी गाड़ी जो एक Value for Money है। तो सबसे पहले हम दोनों गाड़ियों के इंजन ऑप्शन के बारे में बात करेंगे। महिंद्रा की बोलेरो में जो है आपको जो है 1.5 लीटर का डीजल इंजन मिलता है, जिसमें आपको 100 पीएस की पावर मिलेगी और 260 एम का जो है टॉर्क मिलेगा। ये इंजन जो है अब बी एस सिक्स है। इस, इसमें जो है आपको 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिलेगा और इसमें अब आपको जो है इको मोड भी मिलेगा। ये गाड़ी जो है आपको जो है 16 से 18 की एवरेज दे सकती है। वहीं मारुति सुजुकी Ertiga में जो है आपको जो है 1.5 लीटर का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन मिलेगा, जिसमें आपको 105 पीएस की पावर मिलेगी और 138 का जो है टॉर्क मिलेगा। इस गाड़ी में जो है आपको 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और 4 स्पीड ऑटोमेटिक गियर बॉक्स भी मिलेगा। इसमें आपको सीएनजी वेरिएंट भी मिलेगा। पेट्रोल में जो है आपको 19 की एवरेज मिल सकती है, ऑटोमेटिक में जो है आपको 17 की एवरेज मिल सकती है और सीएनजी में जो है आपको 28 की एवरेज मिल सकती है। अब हम इन दोनों गाड़ियों के फीचर्स के बारे में बात करेंगे। महिंद्रा की बोलेरो में जो है आपको 7 इंच का जो है टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा with Bluetooth, voice command, charging point, AC, front power window, keyless entry, electronic adjustable ORVM, cruise control, height adjustable driver seat, steering, steering mounted audio control. इस गाड़ी में आपको जो है महिंद्रा थार का जो है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा। वहीं अगर हम मारुति सुजुकी Ertiga के फीचर्स की बात करें तो इसमें जो है आपको 7 इंच का जो है टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा with Android Auto, Apple CarPlay, keyless entry with push start and stop button, steering mounted audio control, AC, auto AC, leather warm steering wheel, tilt steering, all power windows, electronic adjustable ORVM, rear seat में AC, 60-40 second row, 50-50 third row, height adjustable driver seat, rear arm rest और 4 स्पीकर भी मिलेंगे। अगर हम दोनों गाड़ियों की सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो महिंद्रा में जो है आपको जो है 2 एयरबैग्स भी मिलेंगे, एबीएस और EBD, reverse parking sensors, ISO FIX, cornering brake control, seat belt reminder, follow me headlamp, engine immobiliser, rear washer, wiper and defogger. Ertiga की सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो 2 एयरबैग्स, एबीएस और EBD, ISO FIX, electronic stability control, hill start assist, speed sensing auto door lock, reverse parking camera and sensors. अगर हम दोनों गाड़ियों के डायमेंशन की बात करें तो Bolero Neo की लेंथ जो है थ्री डबल नाइन फाइव की है, विड्थ जो है वन सेवन नाइन फाइव की है, हाइट जो है वन एट वन सेवन की है। इस गाड़ी का व्हील बेस जो है 2680 का है। वहीं Ertiga की जो लेंथ जो है फोर थ्री नाइन फाइव की है, विड्थ जो है वन सेवन थ्री फाइव की है, हाइट जो है वन सिक्स नाइन ज़ीरो की है, व्हील बेस जो है टू सेवन फोर ज़ीरो का है। अगर हम दोनों गाड़ियों का बूथ स्पेस की बात करें तो Bolero Neo में जो है आपको थ्री एटी फोर लीटर का बूथ स्पेस मिलेगा और अर्टिगा में जो है 209 लीटर का जो है बूथ स्पेस मिलेगा। अगर हम दोनों गाड़ियों की ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो तो नियो का ग्राउंड क्लियरेंस जो है वो 180 एट mm का है और अर्टिगा का भी जो है 180 एट mm का है। इन दोनों गाड़ियों में जो है आपको पांच कलर्स मिलेंगे। इन दोनों गाड़ियों की फ्यूल टैंक की बात करें तो नियो में जो है आपको 50 लीटर्स का फ्यूल टैंक मिलेगा और अर्टिगा में जो है आपको 45 लीटर्स का जो है फ्यूल टैंक मिलेगा। इन दोनों में जो है आपको 15 इंच के अलाई व्हील्स मिलेंगे। ये दोनों गाड़ियाँ जो है काफ़ी अच्छी गाड़ियाँ हैं और दोनों गाड़ियाँ जो है एक Value for Money है। इन दोनों गाड़ियों के सेल्स फिगर्स जो है काफ़ी अच्छे आ रहे हैं। इन दोनों गाड़ियों में जो है सात लोग जो है बहुत ही आराम के साथ बैठ सकते हैं। अगर आप महिंद्रा की बोलेरो लेंगे तो वो भी जो है काफ़ी अच्छी गाड़ी है। इसमें आपको जो है 1.5 लीटर का डीजल इंजन मिला है, जिसमें आपको 100 पीएस की पावर मिलेगी और 260 का जो है टॉर्क मिलेगा। ये इंजन जो है काफ़ी पावरफुल है और इसमें आपको जो है काफ़ी अच्छे फीचर्स और सेफ्टी फीचर्स भी मिल रहे हैं। अगर आप महिंद्रा Bolero Neo लेना चाहते हैं तो इस गाड़ी का जो है एन वेरिएंट जो है एक Value for Money है और इस गाड़ी का टॉप वेरिएंट जो है एन टेन वो भी Value for Money है। और मारुति सुजुकी Ertiga में जो है आपको 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन मिलेगा, जिसमें आपको 105 पीएस की पावर मिलेगी और 138 का जो है टॉर्क मिलेगा। इसमें आपको फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और four speed automatic gear box भी मिलेगा। इसमें आपको सीएनजी वेरिएंट भी मिलेगा। इसमें जो है आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स और सेफ्टी फीचर्स भी मिल रहे हैं। अगर आपको मारुति सुजुकी Ertiga लेने की है तो इस, इस गाड़ी का जो है we x आई जो है एक Value for Money variant है और जेड एक्स आई भी जो है एक Value for Money है। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.